हेलो गाइज, वेलकम टू माई चैनल, तो अभी हम धनौल्टी से वापस जा रहे हैं वसूरी की तरफ, बहुत आराम से चलानी पड़ रहे हैं को कि बरफ पड़ी हुई यह रोड पे और काफी स्लिपरी है अभी जाते टाइम रास्ते में काफी प्रोबलम आई जैसे की रास्ता देख रहे हैं, बरफ ज्यादा पड़ी हुए साइडस में, और सिर्फ जहां पे पहले से गाड़ी गई हुए बहीं से निकाल सकते थे ऐसे जब गाड़ी क्रोस करती है तो काफी प्रोब्लम आई हमें और जाते टाइम हमारी भी गाड़ी एक बार स्लिप हो गई थी तो थोड़ा सा धक्का मार के हमें निकालने पड़ी बाकी कोई प्रोब्लम नहीं आई बहुत बढ़िया पर्फॉम गया पंचने यहां पर आये हम सोटा सब बरफ का इंजोए करने के लिए जैसे आप देख रहे हैं कि इतना स्ट्रगल करना पड़ रहा है उपर आते टाइम बहुत फिसलन है बड़ी मुश्किल से उपर आया है यहां पर हम आया है बिल्कुल क्लियर स्नो है इसको घराब करेंगे यहां पर आके वह हमारी टड़ा पंच खड़ी है देख रहे हैं बहुत ज्यादा ठंड है बहुत ज्यादा ठंड है और यह थोड़ी दिर पहले फोग बड़ी पैर जमा के अरे पैर जमा के आरे पैर जमा के आरे बहुत भुश्किल से यहां तक पहुंचे हैं अभी एक दोस्त का फोन गिर गया थे यह यह बाइक्स पे लोग घूम रहे हैं यह जा तो जा तो जा आगे दा प्रक्राबरी इस बनाओ तो कि और साहे पार सोफेटेशा है तो दस्तों बहुत जदर थंड है आपे तो देख दो है आपे काफी यह बरफ जो है वह बहुत नीर है यहां आएगा मजाक था वह देखो वहां पे बड़ी मुश्किल से लोग आ रहे हैं तो यहां पर हमने थोड़ा सा इंजोई किया ब्रफ के साथ और वीडियो वगरा बनाई फोटो वगरा क्लिक करी और उसके बाद हम थोड़ा सा यहां पर डांस भी किया हमने गाड़ी की स्पीकर बहुत बढ़िया है टाटा पंच के हमने यहां पर यूज़ करके देखा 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 तो यहां पर बस्ती करने के बाद हम वापस मसूरी चले गए थोड़ा हमें अधेरा हो गया था पहुंचते-पहुंचते अभी हम मालोड आये हैं मसूरी के मालोड में रात का नजार साक ही बड़िया है यहां पर here कि अभ यहां पर हम होटल सब्सक्रस कर रहेएं कल अब करने यह वर। हमने रिया दूर ख़ा अब हम यहां पर आज फास में देख रहे हैं तब तक 001 Square कि काफी लोग आए हुए हैं यहां पर और ना को तो बस ऐसे ही नाम है काफी भीड़ भाड़ है अभी तक मार्केट बंद भी नहीं हुई है यह देखिए करिए मेरे चैनल को कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसे लगी और इसके बाद जैसे स्नोफॉल शुरू